नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने ही चैनल Education study point पर। दोस्तों, आप सभी लोग सीटेट का एग्जाम तो लगभग दे ही चुके हो, बाकी लोग अभी दे भी रहे हैं, लेकिन यूपी टेट आप जानते हैं कि सुपर टेट का दरवाज़ा तभी आपके लिए ओपन होगा जब आप सीटेट या यूपी टेट में से कोई एक एग्जाम पास रहेंगे। तो आपको क्या पता कि कौन सी ऐसा रास्ता है जो आपको आपकी मंजिल तक ले जाएगा। दोनों ही रास्ते ऐसे हैं जो आपको आपकी मंजिल तक पहुंचाएंगे, पर यह भविष्य के गर्त में छुपा है। तो खैर, पहली बात मैं आपसे ये करने वाला हूं कि यूपी टेट कौन-कौन लोग भर सकते हैं, आयु सीमा कितनी निर्धारित है, कहां-कहां के लोग भर सकते हैं, इसको पास करने पर क्या फ़ायदा होगा, ठीक है, और फॉर्म कब तक आएगा, सारी बातें इस वीडियो में आपको मिलने वाला है और इसका syllabus kya hai, सब कुछ बताएंगे। दोस्तों, यूपी टेट का जो पैटर्न है वो ऑफलाइन है, ठीक है। ऑफलाइन आप जानते ही हैं, जैसे आपका सेंटर पे एग्जाम लिया जाता है, आपको एम आर शीट मिलेगा, ओ एम आर, और उसकी सहायता से आप अपनी चीज़ों को फिलअप करते हो और चीज़ें आप करते हो। दूसरी सबसे खास बात, यूपी टेट सबसे ज्वलंत मुद्दा है, क्या अदर स्टेट के लोग अप्लाई कर सकते हैं? जी हाँ, बिल्कुल कर सकते हैं। अदर स्टेट के लोग भी अप्लाई कर सकते हैं, उनका भी यूपी टेट मान्य होगा। अगर वो सुपर टेट में अगर भाग लेना चाहते हैं यहाँ की वैकेंसी में, तो यूपी टेट वो भी अप्लाई कर सकते हैं। तीसरी सबसे खास बात, यहाँ पे जो मैं आपको कुछ खास खास बातें बताने वाला हूँ कि इसका पैटर्न क्या है, क्या नहीं है, इसका syllabus kya hai, सारी बातें मैं आपके सामने यहाँ भी रखने वाला हूँ, क्या कैसे क्या होगा। यूपी टेट में पासिंग मार्क्स क्या होता है उसके बारे में भी चर्चा करेंगे। पहले इसका syllabus देखिए क्या क्या इसमें आता है, मैं ध्यान से आपको दिखाना चाहूँगा। यूपी टेट पेपर वन के लिए क्या आपको करना है। बाल विकास आपका आता है दोस्तों, बाल विकास आपका आता है तीस नंबर का, तीस नंबर का आता है। कुल अंक का मतलब यही होता है कि तीस में आप सत्ताईस अट्ठाईस जो भी लाओ। समय यहाँ दिया गया ढाई घंटे का समय आपको मिलता है। भाषा हिंदी वन होता है, लैंग्वेज वन हिंदी, लैंग्वेज टू आप संस्कृत या उर्दू, अंग्रेजी तीनों में से कोई भी आप ले सकते हैं। और गणित होता है, आप जानते हो ये भी, और पर्यावरण अध्ययन। इस तरह से पांच सब्जेक्ट हैं। आपने देखा बाल विकास तीस नंबर का, हिंदी तीस नंबर का, अंग्रेजी, संस्कृत और उर्दू तीनों में से कोई एक आप चुन सकते हैं, और पर्यावरण भी तीस का और गणित भी तीस नंबर का। इस तरह से आपके डेढ़ सौ नंबर की ये परीक्षा होती है। और डेढ़ सौ में अब आप कहोगे कितना लाना अनिवार्य है, दोस्तों, अगर आप जनरल कैटेगरी से हैं या अदर स्टेट से हैं तो आप 90 नंबर आपके लिए अनिवार्य है। आप 90 नंबर जरूर लाएं पास होने के लिए, यानी कि 60% मार्क्स जरूरी हैं। और जबकि अगर आप यूपी के ही हैं तो भी, अगर जनरल हैं तो भी आपको 90 नंबर लाना पड़ेगा। और ओबीसी, अगर आप यूपी के ही हैं, ओबीसी हैं, एससी एसटी कुछ भी हैं, फिर भी आपको यहाँ बयासी तो लाना ही पड़ेगा सभी को। यानी जनरल के लिए 90, ओबीसी एससी एसटी जो भी लोग हैं इन सब के लिए बयासी परसेंट मार्क्स आपको, यानी सॉरी बयासी नंबर आपको लाने पड़ेंगे। अब आपको बताने वाले हैं कि पासिंग मार्क्स भी आपने जान लिया। अब आपको ये हम बताने वाले हैं कि यूपी टेट का आपको देने से आपको फ़ायदा क्या होगा। दोस्तों, यूपी टेट अगर आप परीक्षा पास करते हो तो इसका जो सबसे बड़ा जो फ़ायदा आपको मिलता है वो ये होता है कि यूपी में एक तो सबसे बड़ा स्टेट है पूरे भारत में, तो यहाँ पे जो आपको पीआरटी लेवल या अपर प्राइमरी लेवल पे जो वैकेंसी जाती हैं आप उसमें पार्टिसिपेट कर सकते हो। उसके लिए यहाँ पे होता है सुपर टेट। अगर आप यूपी टेट पास हो या सी टेट पास हो, दोनों में से कोई एक, आप तभी सुपर टेट दे पाएंगे। सुपर टेट दोस्तों ये आप तब देते हैं जब यहाँ पे कोई वैकेंसी आती है। बिना वैकेंसी के सुपर टेट नहीं होता है। ये भी डेढ़ सौ नंबर का होता है और यहाँ की पास मार्किंग जो इसमें होता है दोस्तों वो नब्बे सत्तानवे पर होता है। सत्तानवे जनरल को लाना होता है, नब्बे नंबर आपके ओबीसी एससी एसटी को लाना होता है। और सबसे बड़ी खासियत क्या है कि सभी स्टेट्स के लोग क्यों इस पर जोर दें, बिकॉज यहाँ पे सीटें बड़ी मात्रा में, क्योंकि स्टेट्स बड़ा है, ये राज्य बड़ा है, तो यहाँ बड़ी संख्या में वैकेंसी आती है। तो लगभग आपको पता है कि इस वक्त यूपी में दो से ढाई लाख सीटें खाली हैं, लेकिन फिर भी जो आपको अप्रैल मई तक देखने को मिलने वाला है, मई तक, वो आपको मई के लगभग आसपास मिलेगा आपको सत्तर के आसपास वैकेंसी, यानी साठ से सत्तर हज़ार के आसपास वैकेंसी देखने को मिलेगी। यानी कितना भी कम नंबर आप लाएं आसानी से इसमें आप सबका हो जाना है आराम से। और हाँ, सैलरी भी यूपी में ठीक ठाक बढ़िया मिलती है। अब बात करेंगे हम, इसमें एक और पेपर आपका होता है, पेपर टू होता है, उसका भी आप देख लो। पेपर टू भी सेम वही है, कुछ बातें खास हैं। डेढ़ सौ नंबर का वो भी होता है जिसमें बाल विकास आपका तीस नंबर का है, हिंदी तीस नंबर का है, लैंग्वेज टू आप जानते ही हो, संस्कृत उर्दू या अंग्रेजी में कोई भी चुन सकते हो। लेकिन जो एक अंतिम इसमें होता है, जो सबके लिए बड़ा कंफ्यूजिंग पॉइंट होता है, ये दिमा-, दिमाग में याद रखना, ये वाला जो मैं नीचे आपको थोड़ा सा सर्कल बना देता हूँ, एक सेकेंड, इसको आप ध्यान से देख लें। यहाँ पे दोस्तों जिसने ग्रेजुएशन में आर्ट साइड से जो रहा है वो तो पूरा साठ नंबर का सा-, साठ नंबर का पूरा वो सामाजिक अध्ययन का पेपर देता है। कौन देता है?
सामाजिक अध्ययन का पूरा पेपर आप देते हो। लेकिन अगर आप ग्रेजुएशन आपका साइंस लेवल से अगर आपने तैयारी की है, जैसे बीएससी किए हुए हैं आप, तो आप पूरा गणित और विज्ञान 30 नंबर का आप गणित देंगे और 30 नंबर का आप क्या देंगे, विज्ञान देंगे। बाकी तीन सब्जेक्ट आपके वो सेम रहते ही हैं, आप समझ समझ ही रहे हो इस बात को, है ना। तो आई होप अब आपको चीज़ें धीरे धीरे क्लियर हो गई होंगी। और अब आपके मन में जो सबसे बड़ा सवाल आपके दिमाग में चल रहा है कि सर जी UP tet का फॉर्म आएगा कब तक, ये आपके मन में एक ज्वलंत जो चल रहा है मुद्दा आपके दिमाग में कि सर जी UP tet का फॉर्म कब तक आएगा, क्योंकि सी टेट तो चल ही रहा है। ध्यान दीजिएगा, फॉर्म इसका आएगा फरवरी के फर्स्ट वीक में, लगभग ये आपको 8 9 10 फरवरी के आसपास आपको इसका फॉर्म देखने को मिल जाएगा। और आप जानते हैं UP tet आपको दो महीने पे यानी डेढ़ से दो महीने का ही मौका देता है पूरे एग्जाम के आसपास, समझ रहे हैं। तो ये आपको मैंने पूरी प्रोसेस बता दी और जो बातें मैं आपको बताता हूँ एग्जैक्टली मैं फालतू, यानी कि आप जानते हो इस चैनल पे कभी भी वो बातें वो वीडियोज नहीं प्रोवाइड किए जाते जो बिल्कुल ही जिसका कोई आधार ना हो। दूसरी सबसे खास बात, आपके लिए UP tet की क्लासेज बिल्कुल मुफ्त, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट, बिल्कुल ट्यूशन की तरह आपको क्लासेज दी जाएगी, पढ़ाई जाएगी। कब से? यानी कल से, यानी 16 तारीख, 16 जनवरी से कल आपको दिन में 11 बजे से डेली आपको लाइव क्लासेस दी जाएगी। आप दिन में 11 बजे Education study point जो आपका चैनल है इसे आप सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें। इससे क्या होगा, जैसे ही आपकी क्लास लाइव होगी आपको तुरंत आप क्लास में ज्वाइन हो पाएंगे। और इस चैनल की सबसे बड़ी खासियत आपको यही देखने को मिलेगा कि हर एक स्टूडेंट्स को पर्सनली रिप्लाई करते हैं, जिससे उसको ऑफलाइन और ऑनलाइन में अंतर ही उसको ना समझ आए, यानी ऐसा लगे ही ना कि वो ऑफलाइन पढ़ ऑनलाइन पढ़ रहा है। तो कोई भी आपके डाउट्स होंगे, फिर भी कोई आपकी समस्या आपके मन में रह गई हो तो कमेंट में अपनी बात छोड़ दीजिएगा, मैं आपको कमेंट बॉक्स में भी पर्सनली रिप्लाई करूंगा। तो खैर ये थी आपके लिए सूचना। तो बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू सो मच, दिल से आभार आप सबका, शुक्रिया। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you so much.